नमस्ते देविया सचनों, मेरा नाम है करण माथोर और मैं आपका स्वागत करता हूँ इन्डिन आर्टिस ब्लोग के चैनल पे हमने रीसिनली काफी टेस्स और काफी एक्सलेशन कंपारिसंस करे हैं लेकिन जो majority गाड़िया थी वो small या mid-size segment की थी लेकिन इस वीडियो में हमने सुचा क्यों ना मज़ा थोड़ा बढ़ाया जाए और थोड़ी तेज और थोड़ी प्रीमियम गाड़ी का comparison किया जाए तो उसी के साथ BMW की तरफ से हमार पास है BMW 3 Series अतने 330i variant में और ओड़ी की तरफ से हमार पास है ओड़ी A6 in its 45 TFSI variant अब दोस्तों हम ये admit तो करते हैं कि ये दोनों गाड़िया अलग segments की हैं और अलग buyers को भी appeal करती है लेकिन अगर देखा जाए तो engine की मुकाबले में price, weight में दोनों एक दूसरे के जादा दूर नहीं है और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको इनके specifications बता देता हूँ BMW 330i के साथ शुरू करें तो it gets a 2-liter twin scroll turbo petrol engine जो बनाता है 255 bhp 400 newton meters of torque और इसको मिलता है एक 8-speed automatic transmission अब दोस्तों ये एक rear wheel drive गाड़ी है और इसका weight आता है 1600 kg के आसपास depending on the trim level अब अगर हम Audi A6 45 TFSI की बात करें तो इसको मिलता है 2-liter turbo petrol engine जो बनाता है 241 bhp 370 newton meters of torque और इसको मिलता है 7-speed DSG gearbox अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये एक front wheel drive गाड़ी है और इसका weight है 1780 kg तो उसी के साथ दोस्तों मैं तो काफी excited हूँ देखने के लिए इन दोनों से कौन सी जाधा तेज हैं तो बिना कोई time waste करें चलिए शुरू करते हैं में पाहें अगर आँ़ता है झाले कर दो शोस्तों मैं मैं यह tratar है मैं आव भंग देगे दाएक टेप शुराइस, दो में पार्कना मेंके आएक। आएक है कि दूपस्ट लेकरण टूरुग है कि दूनियोग को कि दूनियोग यहां कि दूनियोग करते दिए करते हैं अब दोस्तों ये था हमारा acceleration comparison of the BMW 330i and the Audi A6 45 TFSI अब जो best time हम 330i में ला पाए वो था 6.25 seconds और जो best time हम Audi A6 45 TFSI के ला पाए वो था 7.39 seconds अब दोस्तों हम ये तो जानते थे कि BMW 330i being a lighter slightly more powerful car वो जाधा तेस्त होती लेकिन इस test में honestly Audi A6 ने हमें surprise करा क्योंकि वो जाधा भारी है उसको BMW जितनी power नहीं मिलती है लेकिन तब भी काफे तेज गती से भागके इस दौड में BMW 330i के पास ही रही अब दोस्तों मैं आपको ये एक बारी फिर से याद दिला दू कि ये दोनों गाडिया अलग segment की है और अलग buyers को भी अपील करती है लेकिन इस test में हमें बस कुछ interesting करना था और एक interesting comparison देखना था तो इसी के साथ आपको कौन सी ऐसी गाड़िया को वीडियो देखने है और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन ज़रूर दबाए हमारे चानल को subscribe ज़रूर करे और notification bell दबा दीजे ताकि आपको हमारे वीडियो की notification सबसे पहले मिल पाए झाल